नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है और मैं हूं Dr.pankaj shukla। दोस्तों, ये जो आप onion रूट्स देख रहे हैं, ये हमने केवल towel और पानी की सहायता से इनको उगाया हुआ है। तो दोस्तों, आज का video प्याज के लिए डेडिकेटेड है कि आप किस प्रकार से केवल पानी और towel की सहायता से बसंत के सीज़न में आने वाले प्याज को उगा सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे साथ video में अंत तक बने रहें। आप देख रहे होंगे कितनी एडवेंटिशियस रूट्स इसमें निकली हुई हैं। प्याज हम सभी लोग खाते हैं। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं। मार्केट से आपको छोटा-छोटा प्याज लगभग आधा किलो तक का ले लेना है, बहुत बड़ा प्याज नहीं लेना है और बहुत अच्छी क्वालिटी का भी प्याज नहीं लेना है। उसके बाद में प्याज के निचले हिस्से में, निचला हिस्सा जहाँ पे हल्की हल्की रूट्स निकली हुई होती हैं वहाँ पर काट देना है। इस प्रकार से प्याज को ऊपर से भी काट दें और इसकी जो बाहरी लेयर है बहुत डीप नहीं, केवल पतली सी जो बाहर वाली लेयर होती है केवल उसको बहुत आसानी से इसके जो है पील आउट कर देना है, इसका छिलका उतार देना है। दोस्तों, प्याज जो है बहुत आसानी से उग जाता है और इसका आल जो है ये बहुत महंगा बिकता है। तो दोस्तों, अगर आप इस प्रकार से मार्केट से प्याज को ले आते हैं और जहाँ पे इसकी नोक है यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा आपको नहीं काटना है, बहुत हल्का सा ही काटना है, क्योंकि अगर आप डीप में काट देंगे तो इसकी रूट्स डिस्टर्ब हो जाएंगी। केवल इतना हिस्सा काटना है और यहाँ से नई रूट्स का इनिशिएशन हो जाता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जब इसका ऊपर से इसका पहली परत उतारते हैं तो आपको कोई ना कोई रूट्स ज़रूर दिख जाएगी। और दोस्तों, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी है, केवल पानी की सहायता से ही आप इसको उगा ले जाएंगे। देखिए, इसमें यहाँ पे रूट्स आपको दिखाई दे रही हैं, तो ये नई रूट्स जो हैं इनको रहने दीजिए, इनको नहीं हटाना है। केवल जो पुराने रूट्स हैं उनको रिमूव करना है, जिससे कि नई रूट्स जो हैं वो डेवलप कर जाएंगी। दोस्तों, एक छोटा सा इस प्रकार से ट्रे ले लें और ट्रे में जो है इस प्रकार से कोई पुरानी towel रखने के बाद में इसको पानी से गीला कर लें। towel कोई भी चल जाएगी, बस केवल water उसमें थोड़ा सा एब्जॉर्ब हो जाए। और इस प्रकार से कटे हुए सारे प्याज को आपको सीधा सीधा रखना है, माने जड़ वाला हिस्सा आपको नीचे रखना है और ऊपर वाला हिस्सा जो है जहाँ पर से प्याज की पत्ती निकल रही थी वो वाला हिस्सा ऊपर रखना है और क्रम से रखते हुए चले जाएं। इस बात का ध्यान रखें कि आपको सीधे सीधे ही रखना है, कोई प्याज तिरछा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर उसमें ग्रोथ होने में थोड़ी दिक्कत होती है। किसी भी प्रकार का आपको इसमें केमिकल फर्टिलाइज़र या किसी प्रकार का रूट इनिशिएशन कुछ भी नहीं डालना है, केवल आपको पानी ही डालना है और सारे प्याज को इस प्रकार से क्रम से आपको सेट कर लेना है। दोस्तों, अगर आप हमारे channel पर नए हैं और आपने हमारा channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे channel को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम इसी प्रकार की नई नई video आपको देते रहते हैं। इस प्रकार से प्याज को सेट करने के बाद में आपको ऊपर से फिर इसमें पानी डाल देना है। पानी आपको स्प्रेयर से ही डालना है, वैसे पानी नहीं डालना है। आप ये ये जो रिजल्ट आप देख रहे हैं ये लगभग सात दिन बाद का है। आप और देखिए कितना ज़्यादा प्याज इसमें जो है ग्रो हो गया है।
सात दिन के बाद में आपको आपको प्याज को हार्वेस्ट कर लेना है। क्योंकि मुश्किल से दस या बारह प्याज थे इसमें छोटे छोटे से और एक बार को बनाने भर की आल इसमें देखो निकल आएगी। तो आप इस प्रकार से बसंत वाले प्याज को, माने स्प्रिंग वाला जो प्याज होता है, उसको इस प्रकार से आप जो है ग्रो कर सकते हैं। और इसको छाँव में ही रखना है, इसको धूप में नहीं रखना है। और इस प्रकार से आप इसको हार्वेस्ट कर लें। हार्वेस्ट करते समय थोड़ा ध्यान रखें कि थोड़ा सा ऊपर का हिस्सा जो है आप देख रहे होंगे, ऊपर के हिस्से से आपको काटना है, बहुत डीप नहीं काटना है। देखिए एक बार बनने भर का प्याज जो है आपका हार्वेस्ट हो गया और बिल्कुल ही टोटल ऑर्गेनिक आल है। लगभग जो है एक बार की सब्जी आपकी इसमें बहुत आसानी से बन जाएगी। और दोस्तों फिर इसके बाद में आप देखें कि अगर आपके, आपका कोई प्याज की गांठ जो है अगर ग्रो नहीं हुई है तो उसको भी चेक कर लें, उसको दोबारा इस प्रकार से काट लें। देखिए ये वाली गांठ ग्रो नहीं हुई थी, हालांकि इसमें रूटिंग देखो बहुत अच्छे से हुई है। एक या दो इसमें ऐसी गांठ थी जो सही से जो है ग्रो नहीं हो पाई थी, तो इसलिए आप जो है रूट्स को चेक कर लें। और अगर आपका जो towel है वो थोड़ा पोरस है तो निश्चित मानिए कि नीचे की तरफ, देखिए नीचे की तरफ कितनी ज़्यादा इसमें रूट्स जो हैं वो चली गई हैं। तो थोड़ा सा इसको बेट बनाए रहें, माने दूसरे तीसरे दिन आपको हल्का से इसमें स्प्रे करना है, बहुत ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालना है, लेकिन इसको गीला रखना है, जिससे कि आपके प्याज में बहुत अच्छे से डेवलपमेंट हो जाएगा। और काटने के बाद में, हार्वेस्ट करने के बाद में आपको इसमें फिर से पानी डाल देना है। और दोस्तों फिर तीन चार दिन तक आपको इंतज़ार करना है। तीन चार दिन के बाद आप देखेंगे कि इसमें जो है बहुत अच्छे से फिर से ग्रोथ हो जाएगी और इसको आप दोबारा हार्वेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों देखिए ये दोबारा हार्वेस्ट करने के लिए आपकी प्याज की फसल तैयार हो गई है और ये लगभग जो है बारह दिन का जो है, बारहवें दिन का ये रिव्यू है। और आप इसको, हम इसको तीसरी बार भी हार्वेस्ट करेंगे, उसकी भी हम आपको अपडेट बताएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। आप हमारे वीडियो सेक्शन में जाकर के आ, किसी प्रकार के जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं उनके बारे में या पाम के प्लांट्स हैं उनके बारे में आप चेकआउट कर सकते हैं। हमने सबकी प्लेलिस्ट अलग से बना रखी है और इस प्रकार से आपको जो है इस प्याज को हार्वेस्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे एक विशेष बात का ध्यान रखें कि इसको जो है आप उस उस वाले प्याज का आपको यूज़ करना है जो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं हो, माने मीडियम क्वालिटी का प्याज हो, जम, जो जमने लगा हो या जो ख़राब होने की कंडीशन में हो। ये हमारा ख़राब होने वाला कंडीशन वाला प्याज था। अच्छा प्याज भी अगर है तो आप उसको बीच से काट सकते हैं, माने खाने भर का आप प्याज उसमें से निकाल सकते हैं और बाकी प्याज इसी प्रकार से बताई गई विधि के अनुसार आप जो है उसको ग्रो कर सकते हैं। दो, दोस्तों देखिए दूसरी बार में कितना सारा ढेर सारा प्याज की आल निकली है। उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। अगर अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। हार्वेस्ट करने के बाद में आपको फिर इसमें पानी डाल देना है और तीन से चार दिन तक फिर वेट करिए करें तो आपका प्याज जो है फिर से जो है एक बार आप इसको फिर से हार्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसका सारा जो स्टोर फूड होता है, प्याज का बल्ब होता है जिसे हम गांठ कहते हैं, तो इसमें सारा जो भोजन होता है वो उसका इसी में इकट्ठा होता है।
तो अगर आल मार्केट में आप लेते हैं, थोड़ी महंगी मिलती है। इस प्रकार से आप अपने घर में ऑर्गेनिक तरीके से आल को ग्रो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।